खुदा ने दी जिंदगी मा बाप ने दिया प्यार लेकिन जिंदगी की रहा पर जिन्हों ने चलना सिखाया उसकी लिए मैं हूँ अपने गुरू का शुक्र गुजार दुनिया के हर गम से अंचान बना दिया तभी तो गुमनामी के अंधेरों में भी मैंने खुद का पहचान बना लिया जल जाते हैं वो दिये की तरह कई जीवन रौसन कर जाते हैं कुछ इसी तरह से हर गुरू अपना फर्ज निभा जाते हैं दूर तक जाना पड़ता है सर्फ यह जानने के लिए कि नजधी कौन है वक्त आपका है चाहो तो सोना बना लो चाहो तो सोने में गुजार दो वक्त हाला को देखकर बदलता है और अपने मॉकादेकर मौका देखकर बुरा करने का विचार आए तो कलपे टालो अच्छा करने का विचार आए तो आज ही कर डालो पीठ हमेशा मजबूत रखनी चाहिए क्योंकि शावासी और दोखा दोनों पीठ पीछे से ही मिलते हैं सचे इंसान को जूटे इंसान से अक्सर ज़्यादा सफाई देनी पड़ती है सच को तमीज ही नहीं बात करने की जूट को देखो कितना मीठा बोलता है पर्खो तो कोई अपना नहीं समझो तो कोई पराया नहीं कई बार मन करता है हार मान लो लेकिन बाद में याद आता है अभी तो मुझे बहुत लोगों को गलत साबित करना है ये वो दौर है जहां मासुमियत को बेवकुफी कहा जाता है अपनी उम्र और पैसों पर कभी घमंड मत करना क्योंकि जो चीजें गिनी जा सकें वो यकीनन खत्म हो जाती है मेरी मंजले मेरे करीब है इसका मुझे एहसास है घमंड नहीं मुझे अपने एरादों पर ये मेरी सोच और होसले का विश्वास है आदी जिन्दगी गुजार दी हमने पढ़ते पढ़ते और सीखा क्या एक दूसरे को नीचा दिखाना जीवन में इतना तो संगर्ष कर लेना चाहिए कि अपने बच्चे का आत्म विश्वास बढ़ाने के लिए दूसरों का उधारन न देना पड़े दूसरों के बुरे वक्त पे हसने वालो वक्त जब भी शिकार करता है तो वो हर दिशा से वार करता है माबाप की नसियत सब को बुरी लगती है लेकिन माबाप की वसियत सब को अच्छी लगती है बढ़ा देती है नीदे कुछ जिम्मेदारियां घर दी रात में जागने वाला हर शक्स आशिक नहीं होता उमीद हमें कभी भी छोड़ कर नहीं जाती बस हम ही उसे छोड़ देते हैं दुनिया के सबसे मुश्किल कामों में से एक है समस्दारों को समझना लोग बदलते नहीं बे नकाब होते हैं कदर करने वाले को हमेशा बेकदर लोग ही मिलते हैं न किसी के अभाव में जियो न किसी के प्रभाव में जियो ये जिन्दगी है आपकी, आप अपने स्वभाव में जियो अक्सर अकेले पंज से वही गुजरता है जो जिन्दगी में सही फैसलों को चुनता है जिन्दगी की रेस में जो लोग आपको दोड़ कर नहीं हरा पाते वही आपको तोड़ कर हराने की कोशिश करते हैं उपर वाला मौच में आए तो सरताज बना देता है और जरासी नजर फेर ले तो महताज बना देता है झाला मौच में आपको तो सरता है